So hello guys, welcome back to my another video. एक और वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्रेंड बताने वाला हूं कि आप किस तरह से एक स्टूडियो वाली जो क्वालिटी होती है उसको अपने घर पे बना सकते हैं, वो भी अपने स्मार्टफोन से। जी हाँ गाइस, स्मार्टफोन से जो अपने अच्छी क्वालिटी के ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसको जो है एक अच्छा टचअप दे सकते हैं। सो कई बार ऐसा होता है गाइस कि हम लोग जो है स्टूडियो में इतने पैसे भी नहीं होते कि हम लोग एक अच्छा सा सॉन्ग या फिर अच्छा सा जो वोकल है उसको स्टूडियो में रिकॉर्ड कर पाएँ। सो उसको फाइनली आप अपने घर पर रिकॉर्ड कर सकते हैं, आपको स्टूडियो में जाने की ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको इस वीडियो में यही चीज़ें बताऊंगा कि कैसे आप एक स्टूडियो वाली जो क्वालिटी होती है उसको अपने घर पे ही बना सकते हैं, वो भी अपने स्मार्टफोन से। अगर आपके पास एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन है तो आप इस तरह की क्वालिटी को बहुत ईजिली बना सकते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि इसके लिए एक आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जो गूगल प्ले स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाता है। इस video के नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे क्लिक करके सिंपली आपको जो है इस एप्लीकेशन पे इंटर कर जाना है। और हम आपको बता दें फ्रेंड्स कि अगर आपने अभी तक hamare channel को subscribe नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही बहुत सारे वीडियो लेके आते रहूँगा। तो ये जो वीडियो है स्मार्टफोन की मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप सभी को पता है कि बहुत सारे मेरे जो फ्रेंड हैं उनके पास पैसे नहीं है कि वो एक कंप्यूटर ले सके, तो ऐसे में मोबाइल फ़ोन उनके लिए एक लास्ट ऑप्शन बचता है। तो जिनके पास मोबाइल फ़ोन लास्ट ऑप्शन है वो इस वीडियो को देख के एक अच्छी क्वालिटी की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। सो नेक्स्ट video कभी मैं बनाऊँगा तो उसमें आपको ये भी बताऊँगा कि कैसे हम जो है इसी वोकल के ऊपर एक म्यूज़िक भी अपने मोबाइल से ही बना सकते हैं। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे एक ऑडियो रिकॉर्डर है जो मैंने आपको बोला था, यही वो ऑडियो रिकॉर्डर है। तो सिंपली इसको आपको क्या करना है गाइज, सबसे पहले यहाँ पे रिकॉर्ड करना है। आप जो भी एक्सटर्नल माइक है या फिर अगर आपके पास जो हेडफोन होते हैं जिससे हम लोग नॉर्मली किसी से बात करते हैं, तो उसके अंदर अगर माइक है तो उसको भी लगा के आप यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो यहाँ पे क्या होता है कि लेफ्ट साइड कॉर्नर पे आप देखेंगे तो कुछ ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऑप्शन का। तो ये जो ऑप्शन का आपको लास्ट में सबसे ऑप्शन आता है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको आएगा ऑप्शन, यहाँ पे आपको आ जाना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालिटी। तो क्वालिटी में आपको क्या करना है, यहाँ पे जो मैक्सिमम क्वालिटी है थ्री ट्वेंटी के बी पी एस, यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेना है। और रिकॉर्ड में डीले आप देख रहे हैं तो इसको आप चाहें तो ऐसे भी रह सकते रख सकते हैं, बाय the way इसको आप छेड़छाड़ भी कर सकते हैं। लेटेंसी, जिसको लेटेंसी बोलते हैं वो यहाँ से आप कम बेस कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा और बाकी चीज़ों को भी फ़िलहाल ऐसे रहेगा। और ये आप देख सकते हैं फॉर्मेट, तो फॉर्मेट में आप एम पी थ्री ले सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि आप जो है यहाँ पे वेब फॉर्मेट रखें क्योंकि इससे अच्छी क्वालिटी की रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी और उसको एक्सपोर्ट करेंगे तो अच्छी क्वालिटी की रिकॉर्ड मिलेगी। तो चलिए अब रिकॉर्ड करते हैं कुछ, और मैं थोड़ा सा यहाँ पे गा लेता हूँ गाना। तेरे बिना ज़िंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं। तो इसको फ़िलहाल मैं यहाँ पे स्टॉप कर रहा हूँ और आपके सामने देखेंगे गाइस कि काफ़ी अच्छी इसकी जो रिकॉर्डिंग हुई है, काफ़ी स्मूथ रिकॉर्डिंग हुई है, बहुत अच्छी क्वालिटी के यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अब इसको आ, मैं आपको थोड़ा प्ले करके सुनाऊंगा, तो आइए इसको सुनते हैं कि इसकी क्वालिटी अभी कैसी आ रही है।
तेरे बिना ज़िंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं। तो इसको मैं यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ गाइस। और अब देखिए मैं आपको बताता हूँ कि इसको हम प्रोसेस कैसे करेंगे। तो सिंपली आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो ऊपर में थ्री डॉट कॉर्नर पे दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद इफेक्ट का दूसरे नंबर पे ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको आना है। जो मैं आपको बता रहा हूँ सबसे पहले आप वही कीजिएगा गाइस। सबसे पहले नॉर्मलाइज को आपको क्लिक करना है और ये जो आपकी ऑडियो है एक वेव फॉर्म की नॉर्मल जो शेप होती है उसमें आ जाएगी। उसके बाद फिर से वही इफेक्ट में आना है। इफेक्ट में आने के बाद यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि नॉइज़ रिडक्शन करना है, क्योंकि इससे आपकी नॉइज़ जो है हट जाएगी, बैकग्राउंड जो भी चीज़ें प्ले हो रहा होगा। तो यहाँ से आप चाहें तो इसको जो है प्ले करके देख सकते हैं और मैं चलिए इसको प्रीव्यू करके देख लेता हूँ कैसा बज रहा है। हेलो, तेरे बिना ज़िंदगी। तो क्वालिटी अच्छी है और इसको हम यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे। तो आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी बन गई है और इसमें आप चाहें तो और भी बहुत सारे इफेक्ट लगा सकते हैं। जैसे इफेक्ट में आएंगे और यहाँ पे कुछ ऑप्शन और भी हैं, जैसे आप इसको थोड़ा इक्वलाइज कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले गाइज मैं आपको बता दूं कि इसमें कंप्रेसर एक लगाना ज़रूरी था जो मैंने आपको नहीं बताया। तो चलिए कंप्रेसर लगाते हैं। कंप्रेसर यहाँ पे आएंगे और कंप्रेसर में आप चाहें तो इसको मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए हम इसको भी अप्लाई कर देते हैं और ये हमारा कंप्रेस हो गया वोकल। अब गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको फिर से यहाँ पे आना है और इफेक्ट में आएंगे और इफेक्ट में आने के बाद क्या करेंगे, इक्वलाइज पे आपको आना है और यहाँ से आप थोड़ा इस तरह से इसको बढ़ा दीजिए इक्वलाइज और कुछ इस तरह से इसको आप एडजस्ट कर लीजिए और यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं हमारा सॉन्ग जो है वो तैयार हो चुका है। आइए अभी आपको सुनाता हूँ कि अभी क्वालिटी कैसी आ रही है। तेरे बिना ज़िंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं। तो गाइस अभी की जो क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी आ रही है पहले की क्वालिटी से। तो अब इस तरह से जो एक अच्छा वोकल रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने मोबाइल से। अब मैं आपको बताता हूँ इसको सेव कैसे करेंगे। सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना जो है नेम डाल दीजिए जो भी डालना चाहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना एक नेम डाल देता हूँ, जैसे मैं डाल देता हूँ म्यूज़िक सीखें डेमो, और यहाँ से हम इसको डन करेंगे और यहाँ से सेव करेंगे। तो गाइज़ ये हमारा सेव हो चुका है। अभी मैं आपको बता दूं कि ये अभी दूसरे फॉर्मेट में सेव हो चुका है। मैं आपको फिर से दिखाऊंगा एम पी थ्री में कैसे सेव करते हैं। तो सिंपली हम ये सेव हो चुका है, फिर से सेव करेंगे और यहाँ पे आपको दिख रहे एम फोर ए, इसको हटा के आपको वेव करना है। ये मैंने आपको अभी नहीं बताया था, तो इसको यहाँ से वेव करेंगे और यहाँ से फिर से इसको सेव कर देंगे। तो आपकी जो क्वालिटी है वो अच्छी मिलेगी और ये ऑटोमेटिकली जो है आपका सेव हो जाएगा और अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पे बन के मिलने वाली है। तो एक अच्छा वोकल आप इस तरह से बना सकते हैं। सो गाइस इस तरह से एक अच्छी वोकल को रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने मोबाइल से। और ये वीडियो कैसी लगेगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। सो फिलहाल इस video को यहीं पर समाप्त कर देता हूँ गाइस, और जल्दी से कमेंट करके हमें बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी।